आपका प्रश्न है कि श्री कृष्ण वैकुंठ का मालिक है, शिव बाबा ब्रह्मांड के मालिक हैं, तुम बच्चे हो तीनों लोकों के मालिक। कैसे? इसको हमें बहुत ध्यान से समझना है। बाबा कहते बच्चे मैं ब्रह्म लोक का मालिक हूं, ठीक है कि नहीं? मैं परम धाम में परम अवस्था में रहता हूं। परम धाम को ब्रह्मलोक कहा जाता है, जहां सारी आत्माएं परम अवस्था में रहती हैं। मैं सूक्ष्म वतन में आता हूं, इस स्थूल वतन में भी आता हूं, परंतु मैं इन दोनों लोकों का मालिक नहीं बनता हूं। मेरे अंदर तीनों लोकों का ज्ञान है। मैं ज्ञान होने के कारण त्रिलोकीनाथ हूं, परंतु मैं स्वर्ग में नहीं आता हूं, सुख धाम में नहीं आता हूं, मैं कलयुग में नहीं आता हूं। मैं इस सृष्टि में पार्ट बजाने के लिए नहीं आता हूं, मैं पार्ट बजाने संगम पर आता हूं। उस समय ही मेरा सूक्ष्म शरीर, सूक्ष्म अवस्था होती है और वो सूक्ष्म अवस्था बहुत क्लोज परम अवस्था के होती है। सिर्फ इतना है कि मेरे पास संकल्प आते हैं, परम धाम में मेरे पास भी संकल्प नहीं होते, क्योंकि मुझे संकल्प आएगा तो मुझे भी सूक्ष्म अवस्था में आना पड़ेगा। परमात्मा को संकल्प आने का मतलब सूक्ष्म अवस्था में आना। और श्री कृष्ण तो वैकुंठ का मालिक है, स्वर्ग का मालिक है। श्री कृष्ण नहीं कहेगा, श्री कृष्ण को ज्ञान नहीं है, श्री कृष्ण को समझ नहीं है, श्री कृष्ण के पास वर्तमान की नॉलेज नहीं है, इसलिए वो अपने आप को त्रिलोकीनाथ नहीं समझेगा। हम अपने आप को त्रिलोकीनाथ समझते हैं कि हम सूक्ष्म लोक में भी जाते हैं, यहाँ भी जाते हैं और परमधाम में भी जाते हैं, ब्रह्मलोक में भी जाते हैं। तो परमात्मा ब्रह्मलोक का मालिक है। श्री कृष्ण को कभी ये ख्याल नहीं आएगा कि मैं ब्रह्मलोक का मालिक हूं या मैं संगम युग पर था, इसलिए श्री कृष्ण को त्रिलोकीनाथ नहीं कह सकते।
वो स्वर्ग का मालिक है, परंतु वे अपने आप को कभी भी स्मृति में नहीं लाता कि मैं संगम युग पर था या मैं परम धाम में ब्रह्मांड में रहूंगा। ये नॉलेज उसके पास नहीं होती। इसलिए श्री कृष्ण केवल वैकुंठ का मालिक है, शिव बाबा तीनों लोकों का मालिक है। वैसे वो ब्रह्मांड का मालिक है, क्योंकि वो कहते मैं इस संसार को भोगता नहीं हूँ, ना सूक्ष्म वतन को भोगता हूँ ना इसको भोगता हूँ। हाँ, मैं अपना पार्ट बजाने के लिए संगम युग पर सौ वर्ष के लिए आता हूँ। तीनों में अंतर स्पष्ट हुआ होगा। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करें।